नमस्कार दोस्तों, Paramedical Guruji के इस नए एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत अभिनंदन है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में चर्चा करेंगे कि आपकी टोटल काउंसलिंग कितनी होगी, कितनी ऑनलाइन होगी, कितनी ऑफलाइन होगी और इसके बाद में आपकी जो क्लासेज है वो कब तक स्टार्ट होगी, काउंसलिंग फ़ीस क्या रहने वाली है, आपके काउंसलिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में क्या डिफरेंस है, पूरी जानकारी इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो बारिश हो रही है, आज का मौसम है सुहाना। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरी वीडियो को देखने वाले हैं। तो इस यूट्यूब में मैंने पूरी जानकारी दी है। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि सारी जो आप कमेंट्स में क्वेश्चन पूछते हो सभी के आंसर इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। अगर आपने अभी तक हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Paramedical admission से संबंधित सारी जानकारी इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाली है। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। सबसे पहले दो क्वेश्चन है जो सभी कमेंट्स में पूछ रहे हैं कि सर फॉर्म फिल करते समय मैंने पुराना जाति प्रमाण पत्र लगा दिया था, अब मुझे चेंज करवाने की ज़रूरत थोड़ी ना है, मुझे मेरा नया बन गया है। तो इसके लिए मैं बताऊंगा कि आपने अगर पुराना लगाया है तो कोई दिक्कत नहीं है चेंज करवाने की। आप काउंसलिंग या एडमिशन लेते समय कॉलेज में नया जाति प्रमाण पत्र लगा दीजिए, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जो क्वेश्चन है उसमें पूछ रहा है कि सर मेरा लिस्ट में नंबर आ गया है, क्या मुझे कॉलेज मिलेगी? ऐसा कुछ नहीं है। आपका अगर मेरिट लिस्ट में नाम आ गया और आपको कॉलेज कन्फर्म मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। अभी आपको जिन्होंने भी फॉर्म फिल किया था उन सभी की लिस्ट में नाम आया है, अभी तक इसमें छटनी होनी बाकी है। अब हम बात करेंगे कि एडमिशन काउंसलिंग प्रोसेस क्या रहने वाला है। इससे पहले कि हम बात कर लेते हैं काउंसलिंग फ़ीस और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगने वाले हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ज़रूरत पड़ने वाली है और आपको किस प्रकार से इनको स्कैन सेव करके रखना है। सबसे पहले अपन काउंसलिंग फ़ीस के बारे में बात करते हैं। दोस्तों जब भी काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले आपसे काउंसलिंग फॉर्म फिल करवाना पड़ेगा, जिसमें आपको कॉलेज कोर्स फिल करना होगा। उसके साथ साथ ही आपसे जो दस हज़ार रुपये सिक्योरिटी मनी है वो भी उसी टाइम जमा होगी काउंसलिंग के लिए। दस हज़ार रुपये आपको काउंसलिंग फॉर्म फिल करते समय जमा करवाने पड़ते हैं। यदि आपको कॉलेज मिल जाती है, कोई भी कॉलेज मिल जाती है, तो आपके जो दस हज़ार रुपये फीस के रूप में भर लिए जाएंगे। यदि आपको कोई भी कॉलेज या कोई भी कोर्स अलॉट नहीं होता है तो आपके जो दस हज़ार रुपये है वापस आपके बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिए जाएंगे। और अगर आपको कॉलेज मिल जाती है और आप उस कॉलेज को ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपके तीन हज़ार रुपये काट कर बाकी सात हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिए जाएंगे। बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की, क्योंकि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। डॉक्यूमेंट्स उस टाइम पर जमा होंगे जब आपके कॉलेज में रिपोर्टिंग करवानी होगी। कॉलेज ज्वाइन करते समय आपके सभी जो डॉक्यूमेंट्स है वो ओरिजिनल जमा होंगे। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ एक या दो फोटोकॉपी सेट भी आपके इसके साथ जमा होंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो Rpmc में डिपॉजिट होंगे दो साल के लिए। जब तक भी आपका डिप्लोमा कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक Rpmc में डिपॉजिट होंगे। इसलिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी ये डॉक्यूमेंट्स है ओरिजिनल, इनको आप स्कैन करवा के ई मित्र से अपने मोबाइल से स्कैन करवा के अपनी पेन ड्राइव या अपनी गूगल आईडी पर सेव कर ले, ताकि दो तीन साल में जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप प्रिंट आउट निकलवा सके। ये एक अच्छा मौका रहेगा आपके लिए। आपके सामने यहाँ पर एक पेज दिखाई दे रहा है जिसमें सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले अपन फोटोग्राफ की बात करें तो पाँच से लेकर आठ फोटो के बीच में आपकी जो पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ है वो लगने वाली है। दसवीं बारहवीं की मार्कशीट लगने वाली है। इसके बाद में जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है वो लगने वाला है। अगर माइग्रेशन सर्टिफिकेट की बात करें तो जहाँ से आपने अंतिम शिक्षा प्राप्त की हो वहाँ का लगने वाला है। जैसे अगर बीएससी कर रखी तो आपने कॉलेज का लगने वाला है और ट्वेल्थ पास किए हो तो आपको स्कूल का लगने वाला है। इसके बारे में जाति और मूल निवास की लगने वाला है। जाति प्रमाण पत्र ओनली उन्हीं को लगवाना है जिनके लागू होता है। जनरल को जनरल में लागू नहीं होता है, बाकी सभी में लागू होता है जाति प्रमाण पत्र। तो उन सभी के लिए जाति प्रमाण पत्र लगाना आवश्यक है जनरल के अलावा। इसके बाद में मूल विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र यदि आपके लागू हो तो, दिव्यांगजन प्रमाण पत्र यदि आपके लागू हो तो। इन सभी के साथ साथ एडमिशन लेते वक्त आपसे जो कॉलेज वगैरह है इनसे आपसे मेडिकल सर्टिफिकेट भी मांगा जाएगा। मेडिकल सर्टिफिकेट आप अपने government hospital, nearest government hospital से बनवा सकते हो, पीएससी सीएससी से बनवा सकते हो, जो भी आपके पास में पड़ता है। बाकी वहाँ आपको 10-15 मिनट में बनाकर दे देते हैं। ध्यान रहे ये मेडिकल सर्टिफिकेट एक महीने से ज़्यादा पुराना नहीं हो, आपको तभी बनवाना है जब आपको कॉलेज में नंबर आ जाए, उसी टाइम, उसी दिन या उससे एक दो दिन पहले आप बनवा सकते हो। डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ में एक ये मोस्ट क्वेश्चन भी है जो लगभग सभी कमेंट्स में मुझसे पूछते रहते हैं कि सर गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज में जो टीसी होती है वो भी यहाँ पर लगने वाली है कि मैं इसका आंसर देता हूँ कि आपकी कोई भी टीसी नहीं ली जाएगी डिप्लोमा के लिए। इसके बाद में हम बात करेंगे कि प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में क्या डिफरेंस रहता है, क्या इनकी वो फीस है वो भी सेम लगती है। इन सभी की चर्चा से पहले अपन काउंसलिंग प्रोसेस को देख लेते हैं कि कितनी क्या काउंसलिंग होती है Rpmc में। टोटल Rpmc में चार काउंसलिंग होती है। चार काउंसलिंग कैसे होती है इसकी चर्चा अपन करने वाले हैं। सबसे पहले आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो आ गई है, ग्यारह से लेकर चौदह चौबीस तारीख के बीच में आपकी जो आपत्ति है वो आप दर्ज करवा सकते हैं मेरिट लिस्ट के बारे में। आपकी को काउंसलिंग फॉर्म है, काउंसलिंग ऑप्शन फॉर्म होते हैं वो आपके मई लास्ट तक फिल हो जाएंगे। ऑप्शन फॉर्म फिल करते समय आपसे counseling fees भी ली जाती है जो दस हज़ार रुपये वो ली जाती है। और काउंसलिंग फॉर्म में आप मैक्सिमम चार कोर्स भर सकते हो, मैक्सिमम कितने कॉलेज भर सकते हो, जयपुर के टॉप कॉलेज क्या है, इन सभी का एक अलग से सेपरेट वीडियो आएगा, नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, इन सभी के बारे में आएगा। ऑप्शन फॉर्म फिल करने के पाँच से सात दिन बाद में आपकी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है रिजल्ट आ जाएगा उसका। उस फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपसे दस से पंद्रह दिन का टाइम दिया जाएगा जिसमें आप कॉलेज ज्वाइन कर सकते हो, डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करवा सकते हो, फीस पे कर सकते हो और अपना अपवर्ड मूवमेंट अगर चाहते हो तो अपवर्ड मूवमेंट भी लगा सकते हो। ये फर्स्ट काउंसलिंग के बाद में सेकंड पाँच से सात दिन बाद में सेकंड काउंसलिंग स्टार्ट होती है। सेकंड काउंसलिंग में वही रोल होता है, सबसे पहले आपसे ऑप्शन फॉर्म फिल करवाए जाते हैं।
ऑप्शन फिल फॉर्म फिल करवाने के पाँच से सात दिन बाद में आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट जारी होती है। उसमें आपको मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद में आपसे कॉलेज ज्वाइन करवाना पड़ता है, डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करवाना, फ़ी पे करनी पड़ती है।
अगर आप
अपवर्ड मूवमेंट लगाना चाहते हो तो अपवर्ड मूवमेंट भी लगा सकते हो। अपवर्ड मूवमेंट ओनली फर्स्ट और सेकंड जिनका काउंसलिंग में नंबर आ गया उन्हीं को दिया जाता है ऑप्शन। इसके बाद में आपसे जो थर्ड काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो जाती है। ध्यान रहे कि जो आपकी ऑनलाइन क्लासेज है वो सेकंड काउंसलिंग के तुरंत बाद में स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद में थर्ड काउंसलिंग स्टार्ट होती है। थर्ड काउंसलिंग होती है वो ऑफलाइन और मॉपअप होती है।
थर्ड
ऑफलाइन काउंसलिंग ओनली जयपुर में ही होती है, जो एक दिन में सब कुछ मैनेज करना होता है। उसमें आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना होता है और जो आपके ऑप्शन फॉर्म है ऑफलाइन वो फिल करवा के, कोर्स कॉलेज फिल करवा के उनको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स सौंपने होते हैं। उसके पाँच सात पाँच से दस दिन बाद में आपकी थर्ड मेरिट लिस्ट का रिजल्ट आ जाता है।
और
रिजल्ट आने के बाद में आप कॉलेज ज्वाइन कर सकते हो, डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करवा सकते हो और फी पे कर सकते हो। इसके बाद में बात करते हैं थर्ड काउंसलिंग के बाद में भी एक काउंसलिंग और होती है जिसको ऑफलाइन काउंसलिंग बोलते हैं।
ऑफलाइन काउंसलिंग
काउंसलिंग में जितनी भी कॉलेज होती है उनमें रिक्स सीट होती है, उन पर ऑफलाइन काउंसलिंग होती है। इन ऑफलाइन काउंसलिंग में सारा रोल ओनली कॉलेज का होता है, जिसमें आप जो डायरेक्ट एडमिशन वाले होते हैं कॉलेज वाले वो इसमें फिल करते हैं। और ये जो फीस होती है ऑफलाइन काउंसलिंग के ज़रिए जो भी एडमिशन लेता है उनसे कॉलेज वाले ज़्यादा फीस लेते हैं। कुल मिलाकर बात यह है कि टोटल तीन काउंसलिंग होती है, जिनमें से दो ऑनलाइन होती है और एक थर्ड जो काउंसलिंग होती है वो ऑफलाइन और मॉपअप होती है। इनके बाद में भी अगर कॉलेज में सीट बुक या सीट वैकेंट रहती है, सीट्स खाली रहती है, तो कॉलेज वाले या गवर्नमेंट एक ऑफलाइन काउंसलिंग करवाती है सीट बनने के लिए, जिनमें कॉलेज वाला का रोल होता है। अब बात करते हैं कि प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में क्या डिफरेंस रहता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो फीस होती है वो फीस क्या रहने रहती है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में। क्यों लोग बाग पीछे गवर्नमेंट के पीछे भागते हैं? क्योंकि Paramedical में गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस सेम रहती है, बिल्कुल भी एक रुपये का भी अंतर नहीं होता, फीस बिल्कुल सेम रहती है। जिसमें से आपकी जो ट्यूशन फीस वो पैंतीस हज़ार रुपये, कौशन मनी होता है वो पाँच हज़ार रुपये, और जो यूनिफॉर्म फीस होती है वो पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये होती है, जो प्राइवेट कॉलेज वाले अपने स्तर पर लेते हैं। टोटल मिलाकर ये पैंतालीस चालीस से पैंतालीस हज़ार के बीच में जो फीस बनती है। गवर्नमेंट में ये जो फीस बन रही है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बन रही है। बाकी जो कौशन मनी है इकतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये में से जो कौशन मनी है पाँच हज़ार रुपये वो आपसे रिफंडेबल है। जब भी आपका डिप्लोमा पूरा हो जाएगा तो पाँच हज़ार रुपये आपको वापस रिफ़ंड कर दिए जाते हैं। तो टोटल मिलाकर अभी आपकी जो चालीस हज़ार रुपये के समथिंग फ़ीस लगने वाली है। सेकंड बात करते हैं कि प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में भी एग्ज़ाम साथ साथ होते हैं कि नहीं। बिल्कुल एग्ज़ाम बिल्कुल साथ साथ होते हैं, भले आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले ले रखे हो, भले आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले रखे हो। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट में पहले हो गए वो प्राइवेट में बाद में हो रहे, ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल एग्ज़ाम बिल्कुल आपके साथ साथ होने वाले हैं। जो डिफरेंस है प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में ये इतना सा कि है कि प्राइवेट कॉलेज में थोड़ा प्रैक्टिकल नॉलेज है वो थोड़ा कम होता है, और जो गवर्नमेंट कॉलेज है तो उनमें प्रैक्टिकल नॉलेज अच्छा हो जाता है। बस डिफरेंस इतना सा इतना सा है। जयपुर में कई ऐसी प्राइवेट कॉलेज भी है जिसमें गवर्नमेंट से ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज करवाया जाता है। जो नेक्स्ट वीडियो वो आने वाला है कि मैक्सिमम कॉलेज और जयपुर की जो टॉप कॉलेज है वो कौन कौन सी है।
इन सभी के बारे में एक सेपरेट वीडियो आने वाला है। अगर अभी तक भी आपने वीडियो को नहीं लाइक किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि काउंसलिंग से सारी संबंधित जानकारी इस यूट्यूब चैनल पर मिलने वाली है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाए रखिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।